आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही सारे अमेजिंग से tricks जो आपके समय और पैसे दोनों की बचत करेंगे गारंटी के साथ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आप दुनिया के कौन से कोने से हमारी वीडियो देख रहे हैं, ताकि मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा कर सकूं। तो आइए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। चाय तो हम अक्सर पीते हैं और ये जो चाय छानने वाली छन्नी होती है इसके ऊपर अक्सर चाय ऐसे ही चिपक जाती है, लेकिन बार बार इसको साफ करना बहुत ही ज्यादा दिक्कत लगती है और बहुत ही ज्यादा मेहनत भी लगती है। तो आज मैं आपको इसको साफ करने का बहुत ही इजी तरीका बताती हूँ। तो आइए जानते हैं इसको कैसे आसानी से हम साफ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए एक बर्तन। अब इसमें हम मिलाएंगे कम से कम एक गिलास के करीब पानी। पानी को आप थोड़ा सा ज्यादा भी ले सकते हो। फिर मैं इसमें अगली चीज मिला रही हूँ नमक। नमक के मैं इसमें दो चम्मच में नमक के करीब इसमें डाल रही हूँ। अब इसमें अगली चीज मैं डाल रही हूँ बर्तन साफ करने वाला जेल। अगर आपके पास ये ना हो तो आप थोड़ा सा डिटर्जेंट का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब हम इसको रखेंगे गैस पर और गैस को कर देंगे ऑन। फिर इसके अंदर हम अपनी छन्नी को डाल देंगे, चाय छनने वाली जो छन्नी होती है उसको। अगर आपको लगता है तो इसको पूरा पानी के अंदर आपको इसको डुबो देना है। इसमें आप और पानी को भी मिला सकते हैं। तीन से चार मिनट तक आपको इसको अच्छे से उबालना है। जब तक कि उबाल ना आ जाए इसको अच्छे से आप उबाल लीजिए। बस आपको जो गैस है उसको सिम पे रखना है। अरे आप देखेंगे कि इसका जो रंग है बिल्कुल ही बदलना शुरू हो गया है, क्योंकि चाय की छन्नी के अंदर जो चाय के कण होते हैं जो बिल्कुल ही बारीक बारीक से कण होते हैं, जो कि आराम से साफ करने पर तो बिल्कुल ही निकलते नहीं है। तो देखिए अब उस, ये जो कण है ये भी कितनी आसानी से निकलना शुरू हो गए हैं। पंद्रह बीस दिन में भी अगर आप एक बार ही चाय की छन्नी को इस तरीके से साफ कर लेंगे तो आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रोज रोज छन्नी को साफ करने की जरूरत तो बिल्कुल ही नहीं पड़ेगी। अब आपको करना है गैस को बंद और इस भगोने को आपको उतार लेना है। आप एक एक करके छन्नी को बाहर निकाल लीजिए। अरे भाई एक चीज का तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा जरूर, अगर आपकी प्लास्टिक की छन्नी है तो उसको मत उबालिएगा, क्योंकि प्लास्टिक जो है वो गल जाएगा। तो ऐसे में आप क्या करना होगा, ऐसे में आपको जो चाय की छन्नी है जब आप इसको बिल्कुल पानी को बंद कर दे तब भी ये पानी गर्म तो होगा, तब आप उसके अंदर इसको डिप कर दीजिए तो प्लास्टिक की छन्नी को, तो ये बहुत ही आसानी से इसके अंदर का जो गंद है वो बहुत ही इजीली बाहर आ जाएगा। अब आपको लेना है एक ब्रश। जो आप ब्रश सफाई के लिए इस्तेमाल करते हैं उसका इस्तेमाल कर लीजिए और अपनी कसरत को शुरू कर देना है। इसको लेफ्ट राइट दाएं बाएं अच्छे तरीके से, इसको अच्छे तरीके से आपको बिल्कुल ऐसे ही ब्रश को चलाते रहना है ताकि इसके अंदर की गंदगी बिल्कुल तरीके से पूरे तरीके से बाहर आ जाए। अगर ब्रश की वजह से अच्छे तरीके से साफ ना हो पाए तो आपको चाकू ले लेना है, और जो कि ये थोड़ा सा हार्ड होता है तो चाकू की मदद से ऐसे बिल्कुल देखिए रब कर रही हूँ और कितनी आसानी से ये साफ हो रहा है। आपके ऊपर है कि आपको ब्रश से साफ करना है या चाकू से। मैं तो कहूंगी दोनों तरीके से आप इसको साफ कर लीजिए ताकि बिल्कुल नई जैसी हमारी लगे छन्नी। देखिए बिल्कुल साफ हो गई है। आपको ये ट्रिक कैसा लगा आप ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखिए कितनी आसानी से हमने चाय की छन्नी को साफ कर लिया। अब इसको साफ पानी से निकाल लेंगे ताकि ये फिर दोबारा से इस्तेमाल करने के योग्य हो जाए। तो आइए चलते हैं अब फटाफट से हमारी अगली ट्रिक की तरफ। अब हमारी रसोई में तो खाना हर वक्त बनता ही रहता है। अब हमारी रसोई में तो खाना हर रोज बनता ही है, जिसकी वजह से हमारी जो रसोई की टाइल्स होती हैं, जो इसके ऊपर पत्थर लगाया हो या टाइल्स लगाई हो, उसके ऊपर चिकनाई के दाग दाग कई बार हम तड़का लगाते हैं तो उसके छींटे वगैरह तो पड़ ही जाते हैं।
और ऐसी चिकनाई जम जम कर बिल्कुल ही हमारी टाइल्स काली होने लगती है और देखने में बहुत ही ज्यादा गंदा भी लगता है। तो ऐसे गंदगी को साफ करने के लिए अब हमें क्या करना होगा, इसके लिए आपको सिर्फ दो चीजों का ही इस्तेमाल करना है। ये दो चीजें हैं। सबसे पहले तो टूथपेस्ट, जो भी आप टूथपेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हो आप उसको ले सकते हो। आपको बिल्कुल थोड़ा सा वन फोर्थ ऑफ स्पून, एक चौथाई चम्मच ही आपको टूथपेस्ट को लेना है, ज्यादा नहीं लेना। दूसरी चीज यहाँ पे मैं ले रही हूँ सिरका। आप चाहे काले सिरके का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर सफेद सिरके का भी। सिरके का इस्तेमाल तो अक्सर चाइनीज खाने के अंदर तो होता ही है, तो ये हमारे घर में दोनों चीजें बहुत ही आराम से मिल जाती हैं। अब इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसका बना लीजिए एक बहुत ही पावरफुल सा सोल्यूशन। बस अब जोन जोन सी टाइल्स के ऊपर बहुत ही ज्यादा चिकनाई जमी हुई है, चाहे गैस स्टोव के पीछे वाली हो या फिर गैस स्टोव के नीचे वाली हो, आपको बस इस सोल्यूशन को उस पर लगा देना है, ऐसे ही जैसे कि मैं लगा रही हूँ, और इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि जो इसके अंदर की डस्ट है वो बाहर आ जाए। बस आपको लेना है फिर दोबारा से एक टूथब्रश और फिर दोबारा से आपको अपनी कसरत को शुरू कर देना है। वैसे ही दाएं बाएं वन टू थ्री फोर करते हुए अच्छे तरीके से अपनी टाइल्स को साफ कर लेना है। अब मैं ले रही हूँ स्क्रबर और देखिए मैं स्क्रबर से बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको साफ करके दिखा रही हूँ। अगर आपके पास इस टाइम पे स्क्रबर ना हो, जो बर्तन साफ करने वाला जूना होता है उससे भी आप अच्छे तरीके से टाइल्स को साफ कर सकते हो। जो हमने सिरके का इस्तेमाल किया है उसकी वजह से जो इसके अंदर की बहुत ही ज़्यादा चिकनाई होती है वो बहुत ही आसानी से साफ हो जाती है। और जो हमने कोलगेट का इस्तेमाल किया है, टूथपेस्ट का इस्तेमाल किया है, उससे जो है इसके अंदर की जो काली पड़ जाती है, ये गंदगी जो होती है वो बहुत ही आसानी से साफ हो जाती है। तो ये कहना तो बहुत ही ज्यादा आसान हो गया। इसके बाद तो हमारी हुई किचन की गंदी चिपचिपी टाइल्स वो भी सिर्फ दो मिनट में ही साफ। अब आपको लेना है एक पानी का बाउल, उसके अंदर हम भिगोएंगे एक साफ कपड़ा, उसको अच्छे से अब हम निचोड़ लेंगे ताकि इसका सारा एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए। फिर दोबारा से अपनी कसरत को शुरू करते हुए दाएं बाएं ऊपर नीचे और ऐसे ही करते हुए हमारी टाइल्स हुई बिल्कुल ही साफ। अरे वाह भाई वाह, इससे तो हमारी रसोई की टाइल्स में चमक भी आ गई। अरे अब फटाफट चलते हैं हमारी अगली टिप की तरफ। ये जो हमारा अगला नुस्खा है ये तो आपके बहुत ही ज्यादा काम आने वाला है। जब हमने इतनी मेहनत कर ली है सफाई कर करके, तो क्यों ना अब हम अपनी थोड़ी सा सेहत का भी ध्यान रख लें। अरे भाई हमारी दादी नानी तो बोला करती थी तांबे के बर्तन में पानी पीना तो बहुत ही ज्यादा सेहतमंद होता है, लेकिन अब बड़े बड़े तांबे के बर्तन लाए तो लाए कहाँ से? तो पूरा परिवार तांबे के बर्तन में पानी पिए तो पिए भाई कैसे? तो ऐसी स्थिति में अब हम क्या करें? जी जो आपके मन में आ रहा है वही मेरे मन में आ रहा है, जुगाड़। तो इसके लिए हम लेंगे एक स्टील का थोड़ा सा बड़ा बर्तन जिस और उसमें हम भर लेंगे पानी को। भाई जितना बड़ा परिवार है उस हिसाब से हम बर्तन के अंदर पानी भर लेंगे। अब आपके पास जो भी तांबे का बर्तन हो, चाहे आपके पास कटोरी हो, प्लेट हो, चाहे लोटा हो, अब आपको उसको इसमें डाल देना है। चाहे आपके पास कॉपर की कोई छोटी सी चीज भी हो तो भी आप इसको इसमें डाल के ढक दीजिएगा। और एक रात के लिए, जैसे हम तांबे के बर्तन में डाल के पानी को पीते हैं, एक रात के लिए ढक के रख देते हैं और सुबह मॉर्निंग में वो पानी को पीते हैं, वैसे ही सेम आपको इसके साथ करना है।
अब आपके परिवार की पानी की तृप्ति तो पूरी होगी ही होगी, लेकिन साथ में मिलेंगे इसके सारे गुण। जो भी हमारे तांबे के बर्तन के अंदर गुण होते हैं वो सारे के सारे आपको मिलेंगे, जिससे आपका शरीर बनेगा बहुत ही ज्यादा तंदुरुस्त। तो तांबे के बर्तन में पानी पीजिए और अपनी सेहत को करें टन टना टन। तो चलिए अब फटाफट से चलते हैं अगली ट्रिक की तरफ। अब जैसे कि बहुत ही ज्यादा बारिश हो रही है या फिर बहुत ही ज्यादा ठंड क्यों ना हो, ये जो हमारा नमक होता है ये अपना मुंह फुला के बैठ जाता है और ये जो है डलियों में कन्वर्ट हो जाता है। तो जब इसका इस्तेमाल करो तो पहले इसको फोड़ो, फिर इसका इस्तेमाल करो। अगर हम इसको ऐसे ही डाल देते तो नमक का अंदाजा भी कई बार हमारा गलत भी हो जाता है। तो हमारा नमक जो है ये मुंह फुला के ना बैठे, तो इसके लिए अब आपको करना होगा एक छोटा सा जुगाड़। आपको लेना है टिश्यू पेपर। अगर आपके पास टिश्यू पेपर ना हो तो कोई भी आप कॉटन का कपड़ा ले लेना, लेकिन साफ कपड़े का ही इस्तेमाल करना। फिर थोड़े से लेने हैं आपको चावल, जो भी चावल आपके पास हो आप उसको ले लीजिए और ऐसे इसकी एक पुड़िया सी बना लीजिए। चाहे हमारा काला नमक हो या गोरा नमक हो, ये बहुत ही जल्दी बारिश जैसे ही शुरू होती है ये अपना ही मुंह फुला के बैठ जाते हैं। तो इनका मुंह ना फूले तो इसके लिए हम इनके डब्बों में डाल देंगे ये चावल वाली पुड़िया को। तो चावल जो है इसके मॉइस्चर को बिल्कुल ही ऑब्जर्व कर लेगा और इसके अंदर जो है ये ऐसी गांठें नहीं पड़ेंगी। इस सीजन इस ट्रिक को जरूर इस्तेमाल करना और मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपके साथ भी ऐसा होता है क्या। तो आइए चलते हैं हम फटाफट से हमारे नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। रोजमर्रा के बर्तन जिनमें हम खाना बनाते हैं उनमें पता नहीं किस बात का एटीट्यूड होता है। इनको जितना मर्जी भी मांज लो लेकिन इनकी जो चिकनाई है वो जाने का नाम ही नहीं लेती। चिकनाई भाई साहब तो जो आते हैं साथ के साथ लेकर आते हैं कालापन को भी, लेकिन जो हल्दी के दाग होते हैं वो भी बिल्कुल निकलने का नाम ही नहीं लेते। अब ऐसे में अब हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसे बनाए अपने बर्तनों को बिल्कुल ही गोरा चेटा और बिल्कुल ही चिकनाई फ्री। तो मैं हूं आपके साथ, तो आपको इस बात की बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं, बिल्कुल चुटकियों में हम इसको साफ कर लेंगे। तो जोन सा भी बर्तन आपके साथ बदतमीजी कर रहा है और बहुत ही ज्यादा अकड़ के दिखा रहा है तो उसको हम रखेंगे गैस के ऊपर और गैस को कर लेंगे ऑन। अब बर्तन के अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और एक उबाल आने तक का हम इंतजार करेंगे। अब इस पानी के अंदर हम डालेंगे नींबू का छिलका। नींबू का छिलका तो हम सबके घर में होता ही है, नींबू कभी ना कभी तो हम इस्तेमाल करते ही हैं। नहीं नहीं शिकंजी नहीं बना रहे हैं। अब अगली चीज लेंगे हम थोड़ा सा बिल्कुल बेकिंग पाउडर। देखिए मैं इसमें बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ, जो खाने वाला सोडा होता है बिल्कुल मैंने उसी को लिया है। कोई भी चीज आपको बाहर से लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब चीजें आपकी किचन में अवेलेबल हैं। देखिए जैसे ही मैंने इसको इसमें डाला, देखिए कितनी आसानी से इसकी सारी चिकनाई जो है देखिए बाहर आ गई। जिस चिकनाई को साफ करने के लिए हम रोज कितनी ज्यादा मेहनत करते थे, रगड़ रगड़ के साफ करते थे, वो बिना मेहनत के भी देखिए कितनी आसानी से हमारा काम हो गया। इसमें तो हमारी कसरत भी नहीं हुई और हमारा काम भी बन गया। चलिए अब इसको करते हैं बंद और पानी को मैं आपको इसको निकाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए पानी का रंग तो शायद बदल गया है, लेकिन आप देख पा रहे हैं कि कैसे इसके अंदर जो हमारे बर्तनों में चिकनाई थी वो भी बाहर आ गई है इस पानी में। अरे आपने देखा कैसे बिना मेहनत के भी हमारे बर्तन हो सकते हैं साफ। यहाँ पर आपको करना है एक छोटा सा काम, या तो आपको लेना है कॉटन का कपड़ा या फिर आप ले सकते हैं टिश्यू पेपर। उसको अच्छे से ऐसे रगड़ लीजिए। देखिए जैसे कि मैं रगड़ रही हूँ, लेकिन आपको इसको थोड़ा बर्तन को ठंडा होने के बाद ही ऐसा करना है। देखिए इसमें बची कुची जो चिकनाई थी वो भी बाहर आ गई है।
तो तेल का दाग चुटकियों में साफ। तो आइए चलते हैं फटाफट से अगली ट्रिक की तरफ। बारिश या फिर सर्दी के अंदर एक बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम आती है जो कि है हमारे तालों के साथ। मौसम में हद से ज़्यादा नमी होने के कारण हमारे तालों के अंदर भी बहुत ही ज़्यादा नमी हो जाती है, जिसकी वजह से इनको बंद करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ना तो ऐसे ताले आसानी से खुलते हैं, ना ही आसानी से ऐसे बंद होते हैं। तो अब इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हम नया ताला तो नहीं लेने जाएंगे, लेकिन पुराने ताले को करेंगे बिल्कुल नया जैसा। ये जो हमारा फुलके बनाने वाला स्टैंड होता है, इसके ऊपर हम रखेंगे ताले को और इसको ज़्यादा नहीं, बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ एक या दो सेकंड के लिए आपको इसको सेक लेना है ताकि इसके अंदर की नमी जो है वो चली जाए। अब अंदर की नमी हो गई है फुर। तो अब आपको लेना है सरसों का तेल। एक से दो बूंदे डालेंगे सरसों के तेल की इसके अंदर। आप चाहें तो किसी कपड़े की मदद से भी इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसको ऐसे डायरेक्ट भी डाल सकते हैं। इससे ये होगा कि आपका ताला कभी भी नमी नहीं पकड़ेगा और साथ ही साथ आपके ताले पे कभी जंग भी नहीं लगेगा और जैसे ही आप बोल जाएंगे खुल जा सकते वैसे ही आपका ताला खुल जाएगा। तो ये वाला ट्रिक कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिएगा। चलिए अब फटाफट से चलते हैं हमारे नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। जैसे ही मौसम बदलता है सबको हो जाती है सर्दी, खांसी, जुकाम और आंखों में इरिटेशन, हमारी इम्यूनिटी पे भी बहुत ही ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो मौसम के बदलाव से आई बीमारियों से बचाने के लिए हमारा हीरो आएगा जो कि है अदरक। तो अदरक को मैंने फटाफट से यहाँ पे छील लिया है और इसके छोटे छोटे से हम मैंने ऐसे टुकड़े कर लिए हैं। अब हम इसको कूटेंगे। अब फटाफट से इस अदरक को हम कूट लेंगे ताकि ये हमें बीमारियों से बचा सके। और इन अदरक के छिलकों को भी हम फेंकेंगे नहीं, बल्कि इसका इस्तेमाल करेंगे जब हम चाय बनाते हैं। और ये जो अदरक है जिसको बेचारे को हमने कूट कूट के बिल्कुल ही पतला कर लिया है, इसके अंदर हम मिलाएंगे अब शहद को। इसके ऊपर का जो शहद है जैसे ही ये बन के तैयार हो जाएगा, ये एक से दो दिन के अंदर ही बन के तैयार हो जाएगा। इसका जो अर्क है वो शहद के अंदर मिल जाएगा। और आप इस शहद को थोड़ा थोड़ा सा आप लेते रहिए और आप इसको चाहे तो बनाकर भी रख सकते हैं। ये छः से आठ महीने तक भी खराब नहीं होता। ये है बिल्कुल ही आपका नेचुरल। तो जैसे ही मौसम बदलता है और आपको ऐसा लगता है कि आपको वायरल के सिम्टम्स हो रहे हैं, जैसे कि कोल्ड, कफ, गला खराब, तो आप इसका इस्तेमाल तब भी कर सकते हैं। अगर ये बहुत ही ज़्यादा तीखा लगता है तो आप इसको पानी में डिसॉल्व करके घोलकर भी आप इसको पी सकते हैं। तो गले की खराश में भी बहुत ही ज़्यादा आपको मददगारी होगा, खांसी वगैरह में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और जैसे ही ये खत्म होने लगे तो आप इसके अंदर और शहद का इस्तेमाल करके भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। उम्मीद करती हूँ आपको ये सारी जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो आप प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ के साथ सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.